चिड़िया का बेटा कुक्कू नदी से पानी पीकर घर वापस लौट रहा था कि तभी रास्ते में उसे कोई चीज पड़ी हुई दिखाई देती है, तो वह वहाँ रुकता है। अरे ये तो कोई मोबाइल फोन है, ना जाने किस पक्षी का यह फोन यहाँ गिर गया है। और फिर कुक्कू वो मोबाइल उठाकर वहाँ से अपने घर ले जाता है। कुक्कू बेटा, ये फोन तो कैमरे वाला है, यह फोन बहुत महंगा है। कुक्कू बेटा, ये फोन आपको कहाँ से मिला? मम्मा, ये मुझे रास्ते में गिरा पड़ा हुआ मिला था, तो मैं इसे उठाकर घर ले आया। कुक्कू बेटा, कल सुबह हम सारे पक्षियों से पूछेंगे कि यह फोन किसका है, जिसका भी होगा ये फोन उसे हम लौटा देंगे। और फिर चिड़िया और उसका बेटा ऐसा ही करते हैं।
और फिर चिड़िया और उसका बेटा ही ऐसा ही करते हैं।
वे अगले दिन फोन लेकर मिट्ठू तोते के पास जाते हैं।
वे अगले दिन फोन लेकर मिट्ठू तोते के पास जाते हैं।
मिट्ठू, कहीं तुम्हारा मोबाइल फोन खो तो नहीं गया है? ये देखो, ये फोन कल रास्ते में मेरे बेटे को गिरा हुआ मिला था।
नहीं नहीं चिड़िया बहन, ये फोन मेरा तो नहीं है।
थोड़ी दूर एक पेड़ पर बैठी गोरी कौवी ये सब देख और सुन रही थी। वह झट से उड़ती हुई वहाँ आती है। चोरनी कहीं की, ये मोबाइल फोन तो मेरा है, तुमने कहाँ से चुरा लिया? लाओ ये फोन मुझे वापस करो। शर्म करो गोरी कौवी, क्या मैं चोर हूँ? आंटी, ये फोन तो मुझे रास्ते में कल गिरा पड़ा हुआ मिला था। अरे हाँ हाँ, खूब जानती हूँ मैं, तुम माँ बेटे के चोंचले। चलो लाओ, ये फोन मेरा है, मुझे वापस करो। और फिर चिड़िया वो मोबाइल गोरी कौवी को दे देती है। गोरी बहन, इसमें गुस्सा होने वाली क्या बात है? रास्ते में पड़ी हुई कोई भी चीज कोई ना कोई तो उठा ही लेता है। मेरे पति अभी कल ही मेरे लिए ये कैमरे वाला मोबाइल फोन खरीद कर लाए थे। और फिर गोरी कौवी वो मोबाइल उठाकर वहाँ से अपने घर चली जाती है। <laughs> कालू कालू, आज तो मेरी बचपन की इच्छा पूरी हो गई है।
इतना महंगा फोन, इतना महंगा फोन कहाँ से मिला है?
गोरी ये तुम्हें गोरी ये तुम्हें
तुम्हें कहाँ?
बेवकूफ चिड़िया के बेटे को कल रास्ते में ये फोन गिरा हुआ मिला था और सबके घर जा जाकर पूछ रही थी कि ये फोन किसका है, और मैंने मौके पर चौका मार दिया। मैंने कहा कि ये फोन मेरा है, लाओ मुझे दो, और उसने मुझे दे भी दिया।
लाओ मुझे दो, और उसने मुझे दे भी दिया।
<laughs> वाह गौरी, बहुत चालाक हो तुम।
अब मैं इस कैमरे वाले फोन से अपनी तस्वीर खींचा करूंगी और हाँ, इंटरनेट से फिल्में भी देखा करूंगी।
आज गोरी कौवी बहुत खुश थी और फिर क्या था, वह हमेशा ही उस फोन में अपनी सेल्फियां लिया करती और नदी पर जाया करती तो कभी झरने के पास बैठकर फोन में अपनी सेल्फियां लिया करती और नदी पर जाया करती तो कभी।
आज गोरी कौवी बहुत खुश थी और फिर क्या था, वह हमेशा ही उस तस्वीरें निकाला करती वह तो सभी पक्षियों को ऐसे बोला करती। ओ गंदी आंखों वाले कबूतर, देखो तो मेरा फोन कितना अच्छा है, मेरे पति ने लाकर दिया है मुझे। क्या तुमने कभी अपनी पत्नी को इतने महंगे मोबाइल दी हैं?
गोरी, लगता तो नहीं कि तुम्हारा वह आलसी आवारा निकम्मा और कामचोर कालू तुम्हें ऐसे महंगे फोन दे सकता हो। लगता है किसी से चुरा कर दिया है।
और ऐसा कहते हुए कबूतर वहां से भाग जाता है।
अरे रुको रुको, गंदी आंखों वाले कबूतर, मैं बताती हूँ तुम्हें।
मगर कबूतर वहां से भाग जाता है।
इसी रास्ते से तो मैं आई थी, जरूर इसी रास्ते पर कहीं मेरा फोन गिरा होगा। मुझे अच्छी तरह से मेरे फोन की छानबीन करनी चाहिए।
बड़ी चील अपना मोबाइल ढूंढते ढूंढते उसी दिशा में आ जाती है और कबूतर को बैठा हुआ देखकर वह कबूतर के पास जाती है।
कबूतर कबूतर, कुछ दिन पहले ही इसी रास्ते पर मेरा एक कीमती कैमरे वाला मोबाइल फोन गिर गया था। क्या तुमने उसे कहीं देखा तो नहीं?
अच्छा, तो अब समझ में आया कि गोरी ने मोबाइल फोन आखिर लिया कहाँ से है। चील दी, चील दी, आपका मोबाइल फोन गोरी कौवी के पास है।
कहाँ है उसका घर, जरा बताओ तो मुझे।
मगर मगर चील दी, उसे ये ना बताना कि ये सब कुछ मैंने आपको बताया है, वरना वो आकर मुझसे लड़ेगी।
पहले तो मैं तोड़ूंगी उसकी चोंच और फिर लूंगी उससे मोबाइल।
और फिर बड़ी चील गुस्से में तमतमाती हुई गोरी कौवी के घर की ओर जाती है। गोरी कौवी भी अपने घर के बाहर बैठे फोन पर वीडियो बना रही थी कि तभी उसे कैमरे में एक चील आती हुई दिखाई देती है।
चील, चील, चील तो मेरी तरफ ही आ रही है और लग भी रही है बड़ी गुस्से में।
ये ये चील तो मेरी तरफ ही है और लग भी रही है बड़ी गुस्से में।
और
और फिर चील भी वहां आ जाती है।
मिल गया, मिल गया मेरा मोबाइल, मिल गया। लाओ कौवी, सीधे से मेरा फोन मुझे वापस कर दो। वाह जी वाह, ऐसे कैसे दे दो, ये तो मेरे पति ने मुझे ला कर दिया है।
लगता है तू बिगड़ी हुई कौवी है, अच्छे से तुझे समझ नहीं आएगी। और फिर चील गोरी कौवी को पकड़ लेती है और अपने बड़े बड़े पंजों से गोरी कौवी की खूब पिटाई करती है।
छोड़ दो, छोड़ दो बड़ी चील, मुझे छोड़ दो। अरे ये मोबाइल तो चिड़िया को रास्ते में गिरा हुआ मिला था और मैंने कहा कि ये मोबाइल मेरा है, लो अपना मोबाइल तुम ले लो, मुझे छोड़ दो।
अगर मुंह खोलकर सारी सच्चाई पहले ही बक देती तो मार खाने से तो बच जाती, पागल कौवी कहीं की। और फिर बड़ी चील अपना फोन लेकर अपने घर चली जाती है। शाम में जब कालू कौवा घर वापस आता है तो गोरी कौवी के शरीर पर नाखूनों के निशान देखकर वह उससे पूछता है,
गोरी, तुम्हें किसने मारा है?
<laughs> कालू जी, कालू जी मार भी खाई और मोबाइल भी चला गया। वो मोबाइल तो जालिम चील का था। <laughs> मेरी बचपन की इच्छा फिर से अधूरी रह गई। <laughs>
और ऐसे कहते हुए गोरी कौवी रोने लग जाती है। घर में आग जलाने के लिए चिड़िया का पति लकड़ियाँ काट रहा था। वह सुबह से ही लकड़ी की कटाई कर रहा था और सुबह से शाम हो जाती है और अब चिड़िया का पति थक जाता है। झाड़ियों में छुपा दुष्ट कौवा इधर-उधर देखता है और जल्दी से झाड़ियों से बाहर निकलता है और पापा चिड़िया का टिफिन खोलकर खाने लगता है। वह जल्दी-जल्दी से टिफिन में पड़ा हुआ सारा भोजन खा लेता है और खाकर वहां से भाग जाता है।
भूख लग गई है, अब मैं अपना खाना खा लेता हूँ, बाकी का काम मैं बाद में करूँगा।
और ऐसा सोचकर पापा चिड़िया टिफिन खोलता है।
अरे ये क्या, आज फिर से किसी ने मेरा पूरा खाना चुरा लिया। अरे कौन है वो जो मेरे पीछे ही पड़ गया है, रोज रोज मेरा सारा टिफिन खा लेता है। अरे अब आज भी मुझे भूखा ही रहना पड़ेगा।
और ऐसे पापा चिड़िया सारा दिन भूखा पेट ही काम करता है और शाम में लकड़ियां काटकर अपने घर चला जाता है।
गुड़िया की मम्मा कहाँ है? मुझे जल्दी से खाना दे दे, मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है।
अजी खाना तैयार है, क्या आज फिर से किसी ने आपका खाना तो नहीं चुरा लिया?
हाँ हाँ, आज भी मुझे भूखा ही रहना पड़ा। जैसे ही मैंने खाना खाने के लिए अपना टिफिन खोला तो टिफिन खाली था।
पापा, जरूर वो चोर आप पर नजर रखता होगा और जैसे ही आप टिफिन से थोड़ी दूर चले जाते होंगे वो अपना काम कर जाता होगा।
गोरी गोरी मैं तो झाड़ियों में छुपा हुआ था और जैसे ही उस चिड़िया का पति लकड़ी काटने के लिए इधर उधर गया, मैं झट से उसके टिफिन को खोलकर उसका सारा खाना खा गया। <laughs>
कालू, क्या था आज चिड़िया ने उसके टिफिन में क्या रखा था?
एक भुनी हुई मछली।
मछली का नाम सुनते ही गोरी के मुंह में तो पानी आ जाता है।
फिर तो फिर तो तुम्हें बहुत मजा आया होगा। कालू, मैं भी मैं भी जाऊंगी कल तुम्हारे साथ चिड़िया के पति का टिफिन चोरी करने।
हाँ हाँ चलना, मगर ये काम बहुत ध्यान से करना होता है। अगर पकड़े गए तो मार तो लगेगी ही और ऊपर से रुसवाई अलग होगी।
फिर दूसरे दिन गुड़िया के पापा फिर से अपने काम पर जाने की तैयारी करते हैं। ये लीजिए जी आपका टिफिन, आज मैंने टिफिन में आपको खिचड़ी दी है। और हाँ, आप टिफिन पर ध्यान रखिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि फिर से वो चोर आए और आपका सारा टिफिन खाकर चला जाए।
हाँ हाँ गुड़िया की माँ, आज मैं अपना टिफिन अपने पास ही रखूंगा।
और फिर टिफिन लेकर गुड़िया के पापा काम करने के लिए चले जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ गोरी कौवी और कालू कौवा भी टिफिन चोरी करने के लिए अपने घर से बाहर निकलते हैं।
आज मैं इस पेड़ से लकड़ियाँ काटूंगा और हाँ, अपना टिफिन भी मैं अपने पास ही रख लेता हूँ।
और फिर वो अपना काम शुरू करता है।
आज तो इस चिड़े ने अपना टिफिन अपने पास ही रख लिया है, कल तो वहाँ वहाँ रखा था इसने अपना टिफिन।
कालू कालू प्लीज, कल भी तुमने भुनी हुई मछली खाई थी। तुम ना जाओ उस चिड़े के पास और जाकर उसे अपनी बातों में फंसाओ। मैं ना पीछे से उसकी सारी टिफिन खा जाऊंगी।
कालू गोरी कौवी की यह बात मान लेता है और फिर वह दूसरी तरफ से उड़ता हुआ चिड़िया के पति के पास जाता है।
क्या तैयारी चल रही है जी? मैं मैं लकड़ियाँ काट रहा हूँ। थोड़ी ही दिनों में जंगल में बर्फ पड़ने वाली है और ठंड का मौसम भी तो आने वाला है, इसलिए घर में आग जलाने के लिए मैं लकड़ियाँ इकट्ठा कर रहा हूँ। वैसे कालू, तुम तुम कहाँ से आ रहे हो? अरे यार, अब मैं क्या बताऊं, आज तो मैं बाल बाल बच गया। मैं बैठा हुआ था कि तभी पीछे से एक खूंखार चील ने मुझ पर हमला कर दिया।
और फिर कालू कौवा इस तरह अपनी झूठी कहानी सुनाना शुरू कर देता है और पीछे से गोरी कौवी चिड़िया का टिफिन उठा लेती है और आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी दूर ले जाकर उस टिफिन को खोलती है। खिचड़ी देखकर तो गोरी कौवी की आंखें बल्ब की तरह जलने लगती है और वह झट से जल्दी जल्दी सारी खिचड़ी खा लेती है। और खिचड़ी खाने के बाद वह टिफिन को फिर से उसी जगह पर रख देती है जहां से उसने टिफिन को उठाया था।
कालू, तुम फिर कभी पहाड़ों की तरफ मत जाना, वहाँ बहुत खतरा होता है। अच्छा ठीक है, अब मैं जाता हूँ, मेरा काम हो गया, अब तुम अपना काम करो।
और फिर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है। गोरी भी थोड़ी दूर एक पेड़ पर बैठी हुई थी।
<laughs> कालू, जब तुमने कहा कि वो चील तुम्हें पकड़ने वाली थी, तभी तो मेरी हंसी ही निकल जाती।
<laughs> बेवकूफ चिड़ा, वो मेरी झूठी कहानी को कैसे सच समझकर सुन रहा था। वैसे घोड़ी, आज टिफिन में था क्या?
आज टिफिन में खिचड़ी थी। वो चिड़िया तो बहुत ही मजे की खिचड़ी बनाती हैं। अरे खाकर तो मजा ही आ गया।
अच्छा ठीक है, अब तुम घर जाओ और मैं दाना खाकर घर आता हूँ।
गोरी घर चली जाती है।
अरे ये क्या, मेरा टिफिन आज फिर से खाली है, मगर ये कैसे हो सकता है? आज तो सारा दिन मैंने अपने टिफिन को अपने पास ही रखा था। मुझे तो लगता है ये कोई जादू है, नहीं तो ऐसा कैसे हो सकता है कि मेरे टिफिन से सारा खाना गायब हो जाए।
और उस दिन फिर से पापा चिड़िया भूखा ही रहता है। शाम में जब पापा चिड़िया घर वापस जाता है तो अपनी पत्नी को सारी बातें बताता है।
गुड़िया की माँ, मैं पास में ही तो था, फिर ये कैसे हो गया? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा।
अब तो मुझे उस चोर को पकड़ना ही होगा, वो तो हर रोज ही तुम्हारा टिफिन चोरी करने लगा है। पापा, मैं कल आपके साथ जाऊंगी और मैं टिफिन के पास ही कहीं छुप जाऊंगी और जैसे ही वो चोर आपका टिफिन चुराने आएगा मैं शोर मचाऊंगी। हाँ, और फिर वो चोर पकड़ा भी जाएगा और उसे सजा भी मिलेगी।
कालू जी, कल हम कैसे चुराएंगे उस पागल चिड़े का टिफिन?
कल की तुम चिंता मत करो, कल मेरी बारी है और मैं अपना काम कर लूंगा।
फिर अगले दिन जब मम्मा चिड़िया पापा चिड़े के लिए टिफिन तैयार करती है तो खाने में पेट खराब की दवा की कुछ बूंदें मिला देती है। सुनिए जी, आज आपको टिफिन नहीं खानी है क्योंकि आज मैंने खाने में पेट खराब होने की दवा की कुछ बूंदें मिला दी है ताकि उस चोर को मैं अच्छा सबक सिखा सकूं।
<laughs> अब तो अब तो वो चोर पकड़ा जाएगा। तुमने उसे सबक सिखाने की अच्छी योजना बनाई है।
<laughs> पापा, पापा, मैं भी देखूंगी कि वो चोर कौन है जो हर रोज मेरे पापा का खाना चोरी करके खा लेता है। और फिर पापा चिड़िया अपना टिफिन लेकर अपने काम पर चले जाते हैं। आज पापा चिड़िया जानबूझकर टिफिन को थोड़ी दूर पर रख देता है और दूसरे पेड़ से लकड़ी काटना शुरू कर देता है। कालू कौवा तो झाड़ियों में बैठा टिफिन को ही देखे जा रहा था।
मौका अच्छा है, अभी काम दिखाता हूँ। भूख भी बड़ी जोरों की लगी हुई है।
कौवा अभी जाने ही लगता है कि पीछे से गोरी कौवी भी आ जाती है।
कालू जी मुझसे रहा नहीं गया, मैं भी खाऊंगी टिफिन। कालू जी चलिए ना, हम दोनों मिलकर टिफिन से खाना चोरी करते हैं।
और फिर कालू कौवा और गोरी कौवी आहिस्ता आहिस्ता टिफिन के पास जाते हैं और जैसे ही टिफिन खोलकर उसमें हलवे को देखते हैं, दोनों के मुंह में पानी आ जाता है और दोनों उस हलवे पर टूट पड़ते हैं और चंद मिनटों में ही सारे हलवे खाकर खत्म कर देते हैं।
कालू, कालू कुछ हो रहा है, मेरे पेट में कुछ हो रहा है।
ऐसा कहते हुए गोरी धमाका करती है और साथ ही कालू शोर मचाता है।
मेरा पेट, हाय रे मेरा पेट, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, मेरा पेट बहुत दर्द कर रहा है, हाय मुझे कोई बचाओ।
शोर सुनकर चिड़ा भी वहां आ जाता है। सामने टिफिन खाली पड़ा हुआ था और दोनों कौवे जमीन पर टांगे उठाकर पड़े हुए थे।
अच्छा तो ये तुम दोनों हो जो रोज मेरा टिफिन चुराया करते हो। एक ना एक दिन तो तुम दोनों को पकड़ा ही जाना था ना।
हाय मेरा पेट, प्लीज हमें डॉक्टर के पास लेकर जाए, नहीं तो हम मर जाएंगे। मेरा पेट, हाय मेरा पेट।
मम्मा चिड़िया और गुड़िया भी वहां आ जाते हैं, साथ में मिट्ठू तोता और कबूतर भी था। अच्छा तो ये दोनों वो चोर थे, आखिर पकड़े ही गए ना।
दोस्तों, दोस्तों प्लीज मुझे बचा लो, मेरे पेट में बहुत दर्द है। चोरी का भोजन खाओगे तो पेट में तो दर्द होगा ही, और खाओ और खाओ चोरी का भोजन। आज के बाद तुम दोनों कभी चोरी नहीं करोगे।
किसी ना किसी तरह वे दोनों भागकर अपने घर पहुंच जाते हैं।
गोरी, मुझसे शौचालय जाना नहीं हो पाएगा।
अजी आज के दिन घोंसले को ही शौचालय बना लेते हैं, मेरा भी यही हाल है।
और ऐसे चिड़िया अपनी बुद्धि से उन कौवों को अच्छा सबक सिखाती है और उन दोनों कौवों को सभी के सामने शर्मिंदा भी होना पड़ता है। प्यारे दोस्तों, अगर आपको यह कहानी पसंद आई तो इस कहानी को लाइक करना बिल्कुल ना भूलना।